Hey everyone, welcome to our channel Universal Laws. आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू के बारे में बात करेंगे जो कि रिलेटेड है with a famous TV actor Munmun Dutta. Munmun Dutta, जिन्हें आपने वेरियस टीवी शोज़ में देखा होगा, इन्होंने कुछ समय पहले अपने एक YouTube video में ऐसा जाति सूचक शब्द यूज़ किया जिसकी वजह से बहुत ही कंट्रोवर्सी हुई। अलग-अलग जगहों पर इनके अगेंस्ट पांच एफआईआर भी लॉन्च की गई under section three one U of S C S T act. So इस पूरे मैटर में क्या लेटेस्ट अपडेट है, क्या लॉ कहता है, क्या पर्टिकुलर प्रोविजंस हैं, इन्हें कितनी सज़ा हो सकती है, सभी बातों को हम इस वीडियो के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। So do watch this video till end. देखिए, इन्होंने जब अपने YouTube video में एक ऐसा वर्ड यूज़ किया जो कि एक पर्टिकुलर कास्ट के लोगों के अगेंस्ट है, उनकी भावनाओं को हर्ट करने वाला है, तो इनके अगेंस्ट अलग-अलग जगहों पर एफआईआर लॉन्च हुई under section three one U. But उन सभी पांचों एफआईआर्स को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्लब करके, उन्हें मर्ज करके केवल एक ही एफआईआर लॉन्च की गई। बट एफआईआर लॉन्च हो जाने के बाद इन्होंने ये कहा कि मुझे इस वर्ड का, जो वर्ड मैंने यूज़ किया, मुझे उस वर्ड का मीनिंग ही नहीं पता था और इसीलिए मैं सभी लोगों से माफ़ी मांगती हूँ। इन्होंने पब्लिकली अपोलोजाइज़ भी किया और लोगों से माफ़ी मांगी। बट स्टिल चूँकि इनके अगेंस्ट एफआईआर लॉन्च हो चुकी है, इसीलिए इन्होंने punjab and haryana high court में, punjab and haryana high court में इनके द्वारा एक एप्लीकेशन लगाई गई। क्या एप्लीकेशन लगाई गई हम डिटेल में जानते हैं एंड किस पर्टिकुलर सेक्शन में वो एप्लीकेशन लगाई गई। सो, इन्होंने क्या किया, under section 438 of Cr.P.C criminal procedure code, भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत इन्होंने एक anticipatory bail application Punjab and Haryana high court में लगाई। बट इनकी जो ये बेल एप्लीकेशन थी, इस एप्लीकेशन को Punjab and Haryana high court के द्वारा डिसमिस कर दिया गया है on 18th of January. This is the very latest news that on 18th of January 2022 को इनकी इस Anticipatory bail application को डिसमिस किया गया है by the bench of Justice Avnish Jhingan. Justice Avnish Jhingan ji के द्वारा एप्लीकेशन रिजेक्ट की गई है, but still she is allowed to approach the session court. अगर ये चाहें तो इन्हें ये लिबर्टी दी गई है कि ये सेशन कोर्ट में अप्रोच कर सकती हैं। सो, हम अब डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं कि जिस पर्टिकुलर सेक्शन के अंतर्गत इनके अगेंस्ट एफआईआर लॉन्च की गई, ये सेक्शन क्या कहता है, कितनी पनिशमेंट का प्रावधान किया गया है, एज वेल एज हम ये भी समझेंगे कि सेक्शन 438 ऑफ Cr.P.C जिसके अंतर्गत Anticipatory bail एप्लीकेशन इन्होंने लगाई, ये पर्टिकुलर सेक्शन क्या कहता है। सो, आपको ये दोनों प्रोविजंस पता होने चाहिए। सबसे पहले देखिए section 3(1) U of Scheduled Caste and Scheduled Tribe Prevention of Atrocities Act 1989। इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर क्या बात लिखी गई है कि यदि कोई भी ऐसा पर्सन जो कि S C/S.T कैटेगरी से बिलोंग नहीं करता है और यदि वो पर्सन या तो बोल करके या फिर लिख करके या किसी विजुअल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा यदि वो पर्सन कोई ऐसा वर्ड यूज़ करता है या कुछ भी ऐसा एक्ट करता है जिसकी वजह से Scheduled Caste और Schedule Tribe के जो मेंबर्स हैं, जो लोग हैं, उनकी फीलिंग्स अगर हर्ट होती हैं, उनके बीच में किसी प्रकार की एनिमिटी, हेट्रेड या लोगों के अंदर हीन भावना अगर उत्पन्न होती है, देन ऐसे सिचुएशन में उस पर्सन को पनिशमेंट मिलेगी। कितनी पनिशमेंट का देखिए यहाँ पर प्रावधान किया गया है that such person will be liable for a punishment which is shall not be less than that of 6 months, यानी कि 6 महीने से कम तो सज़ा मिलेगी ही नहीं और वो 5 इयर्स तक एक्सटेंड हो सकती है। मीन्स इन्हें 6 मंथ्स से लेकर के 5 इयर्स तक की सज़ा का प्रावधान यहाँ पर किया गया है एंड फाइन, और इनके ऊपर फाइन भी इम्पोज किया जा सकता है। So this is the provision, this is the law. अब हम बात करते हैं सेक्शन 438 ऑफ Cr.P.C, जिस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर इन्होंने Anticipatory bail एप्लीकेशन लगाई। तो देखिए सेक्शन 438 ऑफ Cr.P.C क्या कहता है कि यदि किसी पर्सन को ऐसा एप्रीहेंशन है, यदि उसे ऐसा लगता है कि उसके द्वारा कोई ऐसा नॉन बेलेबल ऑफेंस किया गया है एंड उसे लगता है कि हो सकता है उसे अरेस्ट कर लिया जाए on the ground of committing a non bailable offence, then ऐसी सिचुएशन में उस पर्सन के पास ये अधिकार है कि वो पर्सन।
हाई कोर्ट में अप्लाई कर सकता है और वो सेशन कोर्ट में भी अप्लाई कर सकता है। सो, यहाँ पर सेक्शन 438 के अंदर anticipatory bail application high court में भी लगाई जा सकती है as well as session court में भी लगाई जा सकती है। सो, जो हम पर्टिकुलर munmun Dutta के केस के बारे में बात कर रहे हैं, इन्होंने क्या किया, डायरेक्टली इन्होंने जो एप्लीकेशन है Anticipatory bail application, वो डायरेक्टली इन्होंने punjab and haryana high court में लगाई एंड इन्होंने सेशन कोर्ट को अप्रोच नहीं किया। इसीलिए हाई कोर्ट ने इन्हें ये लिबर्टी दी है कि यदि वो चाहें तो वो सेशन कोर्ट में एप्लीकेशन लगा सकती हैं। So this is 438 and यहाँ पर देखिए कुछ ग्राउंड्स भी होते हैं जिन ग्राउंड्स को कंसिडर किया जाता है by the court while deciding कि Anticipatory bail अलाउ की जाए या फिर नहीं। So this is all. And देखिए जो भी इस मैटर से रिलेटेड अब लेटेस्ट अपडेट रहेगा वो भी हम आपको बताएंगे कि क्या इन्होंने सेशन कोर्ट में अप्लाई किया है, एप्लीकेशन लगाई है, या जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आती है वो भी हम डिस्कस करेंगे। Okay, so last but not the least, देखिए आपको पता होना चाहिए कि जो भी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं about the rights of people, generally अगर सभी के rights के बारे में बात करें, so the constitution of India, Indian constitution, भारतीय संविधान हमारे रक्षा करता है हमारे rights की, हमारे अधिकारों की। एंड जब आप constitution को समझते हैं तो वहाँ पर आपको आर्टिकल 14, 15 एंड 17 ऐसे तीन मोस्ट इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो कि डील करते हैं विद इक्वालिटी। इक्वालिटी के बारे में बात करते हैं। आर्टिकल 14 स्पेसिफिकली कहता है कि हर एक पर्सन जो है वो इक्वल है in the eyes of law. And article 14 किसी भी तरह के डिस्क्रिमिनेशन को फॉरबिड करता है कि किसी रिलीजन, रेस, कास्ट और सेक्स या प्लेस ऑफ बर्थ के बेसिस पर किसी भी तरह से कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। एंड यहाँ पर देखिए कास्ट भी एक यहाँ पर ग्राउंड है। सो, किसी की कास्ट को लेकर के किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता। एंड लास्टली आर्टिकल 17 जो कि अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करता है कि किसी भी तरह से अगर अनटचेबिलिटी की जाती है then it is abolished. So this is all about this, uh, latest news and so I think आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये हेल्पफुल लगता है या किसी भी तरह से इंफॉर्मेटिव लगता है, so you can share this video with your friends and do press the bell icon ताकि आपको सभी अपकमिंग वीडियोस का भी अपडेट मिलता रहे, बिकॉज हम इसी तरह से अन्य जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं सब आपके सामने लाते रहेंगे। You can hit the like button अगर आपको ये वीडियो पसंद आया। Thank you and stay tuned with us.